हेलो प्यारे बच्चों, मैं kapilchoudhary स्वागत करता हूं आपका आपके अपने परिवार inspirall study में। और बच्चों, ये वीडियो nios वाले बच्चों के लिए है जिनकी कमेंट्स, जिनके मैसेजेस मुझे आ रहे थे मेरे व्हाट्सएप पर, इंस्टा पर कि सर Minimum passing marks कितने चाहिए होते हैं हमें nios परीक्षा को पास करने के लिए। ठीक है, यानी 100 में से कितने नंबर हमें लाने पड़ेंगे Minimum, जिसमें हमारी मार्कशीट पर पास लिखा हुआ आ जाए। तो आज इसी प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट करने के लिए मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाई है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी nios वाले बच्चे अपनी तैयारी में प्रॉपर तरीके से लगे हुए होंगे। ठीक है बच्चों, बाकी जितने भी हमने आपको मेथड्स, जितने भी आपको, अ, तरीके बताए थे, आप उनको फॉलो भी कर रहे होंगे अपने nios परीक्षा को पास करने के लिए। तो आज का जो मेन हमारा टॉपिक है वो ये है कि कैसे कितने Marks हमें nios परीक्षा को पास करने के लिए लाने पड़ेंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं, थोड़ा सा फिनोमिना आप समझ के चलिए। सबसे पहले मैं ट्वेल्थ क्लास के बच्चों की बात करूंगा। ट्वेल्थ क्लास के बच्चे किस तरीके से कितने Minimum Marks ला सकते हैं। देखो बच्चों, आप लोगों के पास हंड्रेड परसेंट होते हैं किसी भी सब्जेक्ट को लेकर के, ठीक है ना। अब मान लीजिए आपके पास हंड्रेड Marks हैं और हंड्रेड Marks में से सेवेंटी Marks आपके, ये केवल मैं एज्यूम करके बता रहा हूँ, आप लोग उसी चीज़ें समझ के चलिए, ठीक है। मान लीजिए सेवेंटी Marks आपके थ्योरी के हैं और थर्टी Marks आपके प्रैक्टिकल के हैं, ठीक है। तो इसका थर्टी थ्री परसेंट आपको लाना पड़ेगा अलग से और इसका थर्टी थ्री परसेंट आपको लाना पड़ेगा अलग से, ठीक है बच्चों। यानी एक बात आप मान के चलिए कि थ्योरी, थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल, ठीक है, प्रैक्टिकल दोनों में आपको थर्टी थ्री, थर्टी थ्री लाने पड़ेंगे, ठीक है ना। अब आप देख लीजिएगा कि आपके हिसाब से कितना परसेंट बैठता है थर्टी थ्री का, ठीक है। ये तो था ट्वेल्थ वाला प्रोसेस, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं टेंथ वाले की। टेंथ वाले में भी ऐसे ही आपका हंड्रेड परसेंट यानी हंड्रेड Marks आप, आपको मिलते हैं, ठीक है। हंड्रेड Marks में से मान के चलिए आपका एटी Marks तो है आपका थ्योरी का, ठीक है, और ट्वेंटी Marks है आपका प्रैक्टिकल का। तो कोई मैटर नहीं करता कि आपके किस में कितने थर्टी परसेंट आ रहे हैं किस में नहीं। आपको हंड्रेड का, ठीक है, आपको हंड्रेड का थर्टी परसेंट लाना पड़ता है टेंथ में पास होने के लिए। यानी अगर आपके सौ नंबर हैं, ठीक है, अगर आपके सौ नंबर है तो टोटल में से आपको थर्टी थ्री लाना है। मैटर नहीं करता अगर आपको यहाँ पे ट्वेंटी मिल जाए, अगर आपको यहाँ पे ट्वेंटी मिल जाए तो यहाँ आपके तेरह Marks आ जाएँ, तब भी आप लोग पास हो जाओगे। अगर यहाँ पे आपको बीस नंबर मिल जाए और यहाँ आपको तेरह मिल जाए तब भी आप पास हो जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बच्चों। तो ट्वेल्थ का और टेंथ का क्राइटेरिया आप लोगों ने पता कर लिया है कि कितने Minimum Marks में हम पास हो सकते हैं। आज की वीडियो में बच्चों बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक ऐसी नई वीडियो के साथ। बाकी एक बात और कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बिकॉज हम ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। आज की वीडियो में बच्चों बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।